हेलो दोस्तों, welcome to STUDYUNIVERSE. Madhya Pradesh के नृत्य और समारोह और उत्सव के इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, हम इस वीडियो में आपको मध्य प्रदेश के प्रमुख नृत्यों के बारे में बताएँगे और एक शॉर्ट ट्रिक है जिसके जरिए आप इन सभी को याद कर सकते हैं। तो चलते हैं बिना समय गवाए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पर। मध्य प्रदेश समारोह का आयोजन कहाँ किया जाता है? तो दोस्तों, इसका सही ऑप्शन है दिल्ली में। दिल्ली में मध्य प्रदेश समारोह का आयोजन किया जाता है। दोस्तों, ये एक भूलने वाला क्वेश्चन है, आपको जरूर याद रखना है। मध्य प्रदेश जो समारोह है वह दिल्ली में आयोजित किया जाता है। दोस्तों, इस समारोह के आयोजन पर मध्य प्रदेश की सांस्कृतिक विरासत की झलकियाँ प्रस्तुत की जाती हैं। समारोह में गायन, नृत्य, वादन और चित्र प्रदर्शनी का आयोजन किया जाता है। यह समारोह एक हफ्ते तक चलता है नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का सबसे बड़ा नृत्य महोत्सव कौन सा है? तो दोस्तों, इसका सही ऑप्शन है खजुराहो नृत्य समारोह। खजुराहो नृत्य महोत्सव भारत का सबसे बड़ा नृत्य महोत्सव है जो मध्य प्रदेश में आयोजित किया जाता है। चंदेल राजाओं की नगरी खजुराहो में अखिल भारतीय शास्त्रीय नृत्य का आयोजन किया जाता है। खजुराहो नृत्य समारोह मध्य प्रदेश का ही नहीं भारत का सबसे बड़ा नृत्य समारोह है, जिसमें उत्तर और दक्षिण भारत की नृत्य शैलियों का अनोखा अनुपम देखने को मिलता है। दोस्तों, इसका उद्देश्य पर्यटन को प्रोत्साहन और खजुराहो की विरासत को संरक्षण देना है, इसलिए यह खजुराहो नृत्य महोत्सव मनाया जाता है। दोस्तों, खजुराहो मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तानसेन समारोह कहाँ मनाया जाता है? तो दोस्तों, इसका सही ऑप्शन है ग्वालियर। ग्वालियर में तानसेन समारोह आयोजित किया जाता है। दोस्तों, ग्वालियर में तानसेन की याद को अमर बनाने के लिए तानसेन समारोह का आयोजन किया जाता है। यह शास्त्रीय संगीत के क्षेत्र में देश का प्रतिष्ठित समारोह है। देश के शीर्ष संगीतज्ञ, गायक और वादक इस समारोह में भाग लेते हैं। तो आपको याद रखना है, तानसेन समारोह ग्वालियर में आयोजित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कालिदास समारोह का आयोजन कहाँ किया जाता है? तो दोस्तों, इसका सही ऑप्शन है उज्जैन। उज्जैन में कालिदास समारोह का आयोजन किया जाता है। दोस्तों, कालिदास एकेडमी द्वारा उज्जैन में इस समारोह का आयोजन किया जाता है। यह समारोह एक वीक तक चलता है। इस समारोह में परंपरागत रंगमंच प्रदर्शन, परिसंवाद, वाद विवाद, नाट्य प्रदर्शन और चित्र प्रदर्शनी का आयोजन किया जाता है उज्जैन में। तो आपको इतना जरूर याद रखना है कालिदास समारोह के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा समारोह का आयोजन मैहर में किया जाता है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है अलाउद्दीन खां समारोह। अलाउद्दीन खां समारोह का आयोजन मैहर में किया जाता है। दोस्तों आपको पता है मैहर सतना जिले में पड़ता है, जहां पर मां शारदा का बहुत प्राचीन और प्रसिद्ध मंदिर है। वहीं पर इस अलाउद्दीन खां समारोह का आयोजन किया जाता है। मैहर में बाबा अलाउद्दीन खां की याद में इस समारोह का आयोजन किया जाता है। बाबा की ख्याति किसी एक वाद्य में नहीं, दोस्तों ये सभी वाद्य यंत्र बजाने में निपुण थे। दोस्तों इसलिए इस समारोह को शास्त्रीय संगीत की विविधतापूर्ण प्रस्तुति होती है। समारोह का मुख्य आकर्षण मैहर बैंड होता है, जो स्पेशल बैंड है मैहर में। तो आपको इतना जरूर याद रखना है, अलाउद्दीन खां समारोह मैहर में आयोजित किया जाता है, मैहर जो सतना जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ध्रुपद, दोस्तों यहाँ पर दा है, ध्रुपद समारोह कहाँ मनाया जाता है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है भोपाल। भोपाल में ध्रुपद समारोह का आयोजन किया जाता है। दोस्तों यह आयोजन भोपाल में किया जाता है। इस संगीत को ध्रुपद विधा को बढ़ावा देने के लिए गुरु शिष्य परंपरा के आधार पर आयोजित किया जाता है ध्रुपद समारोह। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। निम्न में से किस उत्सव की शुरुआत 1991 में की गई थी? तो इसका सही ऑप्शन है दोस्तों मालवा उत्सव। मालवा उत्सव की शुरुआत 1991 यानी 1991 में की गई थी। दोस्तों मध्य प्रदेश शासन की संस्कृति विभाग द्वारा 1991 में प्रतिवर्ष उज्जैन, इंदौर और मांडू में आयोजित किया जाता है मालवा उत्सव। मालवी शैली की नृत्य प्रस्तुति और कलाकारों की शोभा यात्रा निकाली जाती है मालवा उत्सव पर। तो आपको याद रखना है, इंदौर, उज्जैन और मांडू में मालवा उत्सव मनाया जाता है, जिसकी स्थापना 1991 में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, महेश्वर में आयोजित होने वाले उत्सव का नाम क्या है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है निमाड़ उत्सव। निमाड़ उत्सव का आयोजन महेश्वर खरगोन में किया जाता है। दोस्तों आपको बता दें मध्य प्रदेश के निमाड़ के महेश्वर जो खरगोन जिले में स्थित है, वहां पर यह निमाड़ उत्सव मनाया जाता है। सांस्कृतिक गतिविधियों का प्रदर्शन इस उत्सव में किया जाता है।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ओरछा उत्सव का आयोजन निम्न में से किस जिले में किया जाता है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है निमाड़ी। निमाड़ी जिले में ओरछा उत्सव का आयोजन किया जाता है। दोस्तों हाल ही में मध्य प्रदेश में नया जिला बना है निमाड़ी और निमाड़ी के अंतर्गत ओरछा अब आने लगा है। तो आपको याद रखना है ओरछा उत्सव निमाड़ी जिले में स्थित है। दोस्तों आपको बता दें यह पहले टीकमगढ़ जिले में पड़ता था ओरछा उत्सव। तो इस उत्सव पर बुंदेलखंड के कलाकारों का नृत्य, गायन, वादन प्रस्तुत किया जाता है। तो आपको इन दोनों क्वेश्चन के बारे में याद रखना है। एक और दोस्तों इंपॉर्टेंट फैक्ट बता दें, निमाड़ी मध्य प्रदेश का सबसे छोटा जिला है। ये दोस्तों हाल ही में जिला बनाया गया है और ये मध्य प्रदेश का सबसे छोटा जिला है निमाड़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भोपाल में आयोजित होने वाला समारोह निम्न में से कौन सा है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है उपरोक्त सभी। ध्रुपद समारोह है, दुर्लभ वाद विनोद समारोह है और मध्य पर्व समारोह है। दोस्तों ये सभी भोपाल में आयोजित किए जाते हैं। दोस्तों आपको दुर्लभ विनोद समारोह के बारे में बता दें, देश में यह अपनी किस्म का एक अनोखा समारोह है। प्राचीन से लेकर वर्तमान तक के वाद्य यंत्रों का प्रदर्शन इस समारोह में किया जाता है। तो आपको याद रखना है ध्रुपद समारोह है, दुर्लभ वाद विनोद समारोह है, मध्य पर्व समारोह है, ये सभी भोपाल में आयोजित किए जाते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्न में से किस समारोह का आयोजन इंदौर जिले में किया जाता है? तो दोस्तों ये सभी चारों समारोहों का आयोजन इंदौर जिले में किया जाता है। दोस्तों आपको बता दें, पहला है अमीर खान संगीत समारोह है, इसका आयोजन इंदौर में किया जाता है। मालवा उत्सव का मैंने हाल ही में आपको बताया है, जिसकी स्थापना 1991 में की गई थी, यह इंदौर में आयोजित किया जाता है। जनजाति फिल्म उत्सव, इस आयोजन का, इसका भी आयोजन इंदौर जिले में ही किया जाता है। लता मंगेशकर सुगम संगीत समारोह है दोस्तों, इसका आयोजन भी किया जाता है इंदौर में ही। तो आपको इतना जरूर याद रखना है। दोस्तों अब आपको अमीर खां संगीत समारोह के बारे में बता दें, सुप्रसिद्ध सितार वादक अमीर खां की याद में इंदौर शहर में यह समारोह आयोजन किया जाता है, जिसमें देश की प्रमुख सांस्कृतिक और शास्त्रीय संगीत से जुड़ी हस्तियां भाग लेती हैं। तो ये एक दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इंदौर में चार समारोह आयोजित किए जाते हैं जो प्रदेश में सबसे ज्यादा हैं। इन चारों के नाम आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस समारोह का आयोजन खंडवा में किया जाता है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है माखनलाल चतुर्वेदी समारोह है। माखनलाल चतुर्वेदी समारोह का आयोजन खंडवा जिले में किया जाता है।
दोस्तों, अब बात करते हैं कुछ और समारोह की जो इंपोर्टेंट है और जिनका, जिन कवियों का जन्म इन्हीं जिलों में हुआ है उनके बारे में। तो दोस्तों, आपको बता दें, पद्माकर समारोह जो सागर में आयोजन किया जाता है, तो पद्माकर कवि का जो जन्म स्थान है वह सागर जिला है। तो आपको याद रखना है, पद्माकर समारोह सागर जिले में आयोजित किया जाता है। सेकंड नंबर पर है सुभद्रा कुमारी चौहान समारोह। दोस्तों, इसका आयोजन जबलपुर में किया जाता है। जबलपुर में ही सुभद्रा कुमारी चौहान का जन्म हुआ था। टेपा सुल्तान, दोस्तों इस सम्मेलन का आयोजन उज्जैन में किया जाता है। दोस्तों, आपको उज्जैन का एक और इंपोर्टेंट बता दें, एक और समारोह है जिसे हम कालिदास समारोह के नाम से जानते हैं, इसकी स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन में की गई थी और यह भी उज्जैन में ही मनाया जाता है। दोस्तों, अगर वहीं बात करें तुलसी समारोह की, तो तुलसी समारोह चित्रकूट में आयोजित किया जाता है। आपको पता है चित्रकूट सतना जिले में स्थित है और चित्रकूट में भगवान राम से जुड़ा यह एक ऐतिहासिक स्थल है। तो आपको याद, इसी से याद रखना है, तुलसी समारोह जो चित्रकूट में आयोजन किया जाता है यह भी सतना जिले में ही स्थित है। तो सतना जिले में दो, एक अलाउद्दीन खां संगीत समारोह है और तुलसी समारोह है, ये दोनों समारोह सतना जिले में आयोजित किए जाते हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं लोक रंग समारोह की, तो यह मध्य प्रदेश सरकार द्वारा भोपाल में आयोजित किया जाता है। बालकृष्ण शर्मा नवीन समारोह, दोस्तों यह शाजापुर जिले में आयोजित किया जाता है। यहीं पर बालकृष्ण शर्मा नवीन का जन्म स्थान भी है, तो आपको इनके बारे में भी इतना याद रखना है। दोस्तों, अब बात करते हैं मध्य प्रदेश के प्रमुख समारोह पर एक नजर में कैसे आपको याद हो सकते हैं। तो दोस्तों, जैसे ओरछा उत्सव है, तो दोस्तों यह टीकमगढ़ या ओरछा में ही आयोजित किया जाता है, तो आपको ये याद हो जाएगा। जैसे तानसेन समारोह है, दोस्तों ये तानसेन का जो कर्म स्थल रहा है वह ग्वालियर रहा है, तो आपको वैसे भी याद होगा, तानसेन समारोह ग्वालियर में आयोजित किया जाता है। जैसे अलाउद्दीन खां संगीत समारोह है, तो दोस्तों इनकी कर्म स्थली भी ये मैहर रही है या सतना रही है, तो यहीं पर यह आयोजन किया जाता है। दोस्तों, इसके अलावा तुलसी समारोह का आयोजन भी चित्रकूट में किया जाता है, जो सतना जिले में स्थित है। तो आपको याद रखना है, चित्रकूट जो भगवान श्री राम से संबंधित है, यह तुलसी तो जो तुलसी समारोह भी है यह भी भगवान राम से ही संबंधित है, तो आपको ये दोनों याद रखने हैं। जैसे सुभद्रा कुमारी चौहान समारोह है, इनका जन्म स्थल जो हुआ है वह जबलपुर में हुआ है, तो दोस्तों इससे आपको याद रखना है, सुभद्रा कुमारी चौहान जबलपुर में आयोजित किया जाता है समारोह है। दोस्तों, भोपाल में सिर्फ ऐसा है कि जिसका याद रखना जरूरी है, ये तीनों समारोह भोपाल में आयोजित किए जाते हैं, जिसमें ध्रुपद समारोह है, दुर्लभ वाद विनोद समारोह और लोकरंग समारोह, ये सभी भोपाल में आयोजित किए जाते हैं। दोस्तों जैसे कालिदास समारोह है, आपको याद रखना है यह उज्जैन में आयोजित किया जाता है, क्योंकि उज्जैन में ही कालिदास ने अपनी शिक्षा ग्रहण की थी और वहीं पर इन्होंने पढ़ाया भी था। टेपा सुल्तान टेपा समारोह भी उज्जैन में ही आयोजित किया जाता है। तो दोस्तों ये कुछ इंपॉर्टेंट मैंने पिक्स में डाली हैं, तो आपको ये एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसका और आप कभी भी इस वीडियो से रिलेटेड इस, इसको देख सकते हैं। तो आप इस वीडियो को जरूर लाइक करें, शेयर करें। दोस्तों हमारी कुछ और इम्पोर्टेंट वीडियोस हम मैं आप तक बहुत जल्द लेकर आने वाला हूं, तो आप जरूर देखिए। दोस्तों हमारा एक और इम्पोर्टेंट वीडियो मैं अभी हाल ही में लेकर आया हूं, जिसमें मैंने आपको जून महीने के करंट अफेयर के बारे में पूरा एक वीडियो बनाया है, तो ये वीडियो आप जरूर देखें। दोस्तों हमारी एक और सीरीज जो डेली करंट अफेयर की है वह पर डे अपडेट होती है, तो इसे आप जरूर देखें।